अरे जहाँ होगा ना वो क्लिप को काट दीजिएगा और क्या।
वो काट देंगे। और माइक हल्का नीचे रखिए। हाँ चलिए।
नमस्कार, हम प्रिंस कुमार satyanews7 से। जैसा कि आप जानते हैं, बिहार भ्रमण यात्रा में गांव देहात सुदूर के जितने भी उत्कृष्ट कलाकार हैं उनका इंटरव्यू सेशन चल रहा है। उसी क्रम में आज एक सुदूर देहात से पटना ऐसे शहर में अपना नाम स्थापित करने वाले भोजपुरी गायक आनंद मोहन मित्र मिश्रा जी से मुलाकात हुई है। हम उनसे जानने का प्रयास करते हैं कि आखिर उनका ये जो भोजपुरी सफ़र है जो वो कैसे शुरुआत हुआ। आपका भोजपुरी सफ़र जो है वो कैसे शुरुआत हुआ?
भोजपुरी सफ़र सर ऐसे कह सकते हैं कि मेरा ये गाने का बचपन से ही था शौक़, ठीक है। बचपन से ही था, लेकिन उस बचपन में उस तरह से कुछ प्लेटफॉर्म उस तरह से नहीं मिल पाया घर से। तो जब कॉलेज गए, <clears throat> कॉलेज में भी थोड़ा सा गाते थे, तो उसके बाद उस वहाँ पे उतना हम कुछ काम किए नहीं इसके लिए। लेकिन अभी जब मैं चार साल पहले पटना आया, तो यहाँ पटना में आए तो यहाँ एक भैया हैं हमारे, भैया लगेंगे, वो इस लाइन में हैं, वो भी सिंगर हैं। <clears throat> तो मेरा दोस्त है, उनके भाई हैं वो, तो उनके उनसे जान पहचान हुआ, ठीक है। तो उनको मैंने बताया कि हम भी गाना चाहते हैं ऐसे ऐसे, तो बोले कि ठीक है आप <clears throat> मेरे साथ आइए। तो वही स्टूडियो वगैरह ले गए, फिर वहाँ बातचीत करवाए, फिर वहाँ सब चीज़ ट्रैक बना, ये सब फिर वहाँ से स्टार्ट हुआ मेरा।
एक परिचय इनसे और जानने का प्रयास करते हैं। आप अपने जो सफ़र है उस पर डिटेल डालिए।
जी। <clears throat> मेरा सफ़र अभी तो चल ही रहा है, लेकिन सफ़र कह सकते हैं कि जब बचपन में थे तो स्कूल में दोस्त लोग के साथ ऐसे ही गाते रहते थे। हम लोग बेंच पे बैठते थे, हम लोग गाते हम गा, गाते थे, मेरा दोस्त दो बजाता था <laughs> ऐसे ही। तो वहाँ सब अच्छा लगता था। फिर बोलता था कि तुम इसी में करो, तो उस टाइम बोले कि उसी उस टाइम नहीं हो पाया कुछ। तो फिर कॉलेज गए तो उस टाइम लगा कि हमको भी इसमें आना चाहिए, कुछ जो टैलेंट टैलेंट है भगवान ने कुछ दिया है उसको करना चाहिए। तो शुरुआत ऐसे गांव से ही हुआ है मेरा ये गाने का, क्योंकि एक ठाकुरबाड़ी है अपने गांव में, मेरे गांव में मेघोल ठाकुरबाड़ी, और एक नरहन में ठाकुरबाड़ी है। वहाँ एक फंक्शन था ये कृष्ण जन्माष्टमी का, तो वहाँ एक दिन हम गए थे, तो मेरा एक मित्र ले गया था। तो वहाँ वो बोले, मित्र बोला कि ये गाते हैं भजन वगैरह, तो वहाँ उनको सुनाए, तो वो बोले कि आप ये कृष्ण जन्माष्टमी का उत्सव है उसमें आप आइए। तो हम उसमें गए, तो वहाँ भजन वगैरह प्रस्तुत हुआ, तो उन लोग को बहुत अच्छा लगा।
बोला कि फिर आप आइए। तो फिर दूसरे दो तीन दिन के बाद एक और फंक्शन था, वहीं पे फिर बुलाए, तो फिर वहाँ पे लगातार बुलाने लगे। फिर इसी तरह फिर गाँव में भी लोग जाने तो गाँव में भी बुलाने लगे। फिर इसी तरह गोष्ठी हुआ या छोटा छोटा फंक्शन हुआ, वहाँ भी लोग बुलाने लगे, फिर जा फिर जाते थे। इसी तरह ये स्टार्ट हो गया।
भजन से आप भोजपुरी पे कैसे आ गए?
भजन और भोजपुरी एक दोनों अलग चीज़ है। भजन एक भगवान से लगाव है, इसलिए गाते हैं। और भोजपुरी अभी देखिए ट्रेंडिंग भोजपुरी का है, लोग हिंदी से ज़्यादा अभी भोजपुरी गाने सुनते हैं और भोजपुरी गाने में अच्छा लगता है। हम हिंदी भी गाते हैं, भोजपुरी भी गाते हैं, मैथिली भी गाते हैं, लेकिन अभी जो ट्रेंडिंग चल रहा है भोजपुरी का तो थोड़ा सा इसमें ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं अभी।
एक गाना सुनाइए थोड़ा।
ठीक है, हम एक गाना सुनाते हैं जो हम <clears throat> एक पवन सिंह पवन जी का है, अच्छा गाना है। कि सनहिया लगावल बहुत बात नइखे, सनहिया लगावल बहुत बात नइखे, नजरिया चुरावल बहुत बात होला, सनहिया लगावल बहुत बात नइखे, नजरिया चुरावल बहुत बात होला। देखी देखी हमके अब त हंसता जमाना, पागल समान हदे भैनी दीवाना। देखी देखी हमके अब त हंसता जमाना, पागल समान हदे भैनी दीवाना। असरा धरावल बहुत बात नइखे, असरा धरावल बहुत बात नइखे, अरे असरा पुरावल बहुत बात होला, सनहिया लगावल बहुत बात होला।
कुछ गाना आपका सुने हैं जो असली जिसमें अश्लीलता झलकता है। अश्लीलता के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, अश्लीलता कहाँ झल नहीं है। ऐसे अगर अगर आप मन में सोच लेगा तो वही अश्लीलता है। सोचिए वही अश्लीलता है। अगर अच्छा सोचिएगा अश्लीलता नहीं है। अगर गा देखिए, हम तो कहते हैं कि गाना को एक मनोरंजन के तौर पे लेना चाहिए, ठीक है। अगर अम, सही कहा जाता है कि अगर आपके घर में शादी ब्याह है, वो सब चीज़ है, ठीक है, और वहाँ पे हम <clears throat> माहौल है नाचने का, और वहाँ बजाइएगा <laughs> दूसरा गाना तो कैसे लोग नाचेंगे। तो ठीक है, हम ये कहते हैं कि अश्लीलता आप कह कहना ठीक है, लेकिन हमें तो लगता है कि अश्लीलता नहीं है, समझे? नहीं इसलिए भी नहीं कि कि अ, अभी लोग जो हैं ज़्यादातर लोग थोड़ा-सा उन मसाला दे दीजिए गाने में, वही लोग सुनने लगते हैं, ठीक है? तो जब गाना तो वही लोग आप ही जैसे हम लोग जैसे सुनते हैं, तो अश्लीलता रहता तो सुनते नहीं, क्यों सुनते हैं बताइए? तो अच्छे भी गाने हैं, मेरे अच्छे भी गाने हैं, उस उनको नहीं सुन रहे हैं, ठीक है? अ, थोड़ा-सा हम मसाला दे दिए, तो उनको बोल रहे हैं अश्लीलता है।
जैसा कि आप सुन रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि लोग सुनते हैं इसलिए हम सुनाते हैं। लेकिन एक अपील हम इनसे कर, करना चाहते हैं, तो अश्लील लोग सुन रहे हैं तो इसलिए आप सुना रहे हैं, तो कुछ ऐसा भी गाना होना चाहिए जो परिवार में सब लोग एक साथ बैठ के सुन सके। भक्ति का हो, मैथिली का भी मान लीजिए कि ट्रेड कम नहीं है, मैथिली को ही लेके देख लीजिए कि बिहार स्टार जो अभी है मैथिली ठाकुर, वो देश दुनिया तक पहुंची है, तो उसमें भी आप कुछ मैथिली भी अगर गाते हैं तो कुछ मैथिली सुनाइए।
जी <clears throat> अ, मैथिली भी हम <clears throat> सुना रहे हैं, भजन हम गाते हैं। हम्म, एक अ, उम, अपने इधर के सिंगर हैं, वो <clears throat> एक गाए थे भज अ, गाना कि हमरा सासुर में बड़ा मानदान होइए, हमरा सासुर में बड़ा मानदान होइए, मिनट मिनट आ सेकंड सेकंड, मिनट मिनट आ सेकंड सेकंड जलपान होइए, हमरा सासुर में बड़ा मानदान होइए, हमरा सासुर में बड़ा मानदान होइए।
एक अपील हम आपसे करना चाहते हैं कि अश्लीलता तो आखिर अश्लीलता है ही। एक गाना हम आपका सुने, ढोरी कठुआ, ढो ढोरी, हाँ ढोरी जो शब्द है उसका कई भाव भाव नहीं निकल सकता है, मात्र ढोरी ढोरी है, तो उसको काहे प्रदर्शित आपने किया?
ढोरी कठुआ, ठंडी में ढोरी कठुआ जी। जी। हम तो बोले ना कि देखिए गाने को जो है ना मनोरंजन के तौर पे लेना चाहिए, ठीक है? अ, अ, हिंदी गाने में, बॉलीवुड गाने में कहाँ नहीं वो दिखाता, क्या नहीं दिखाते हैं वहाँ पे, तो वहाँ तो नहीं बोलते हैं। अभी ट्रेंडिंग चल गया है भोजपुरी में कि ये अश्लील चल रहा है, ढो- धोरी दिखा रहे हैं इधर, तो क्या अब क्या देखिएगा पूरा अगर ढ- किसी चीज़ को ढक दीजिएगा आप देख देखिएगा, नहीं देखते हैं लोग। तो इसको हमको तो नहीं लगता है कि इसको अति अश्लीलता के तौर पे लेना चाहिए।
एक भजन भी आप कहे गाते हैं, तो एक भजन भी कुछ सुना दीजिए।
ठीक है। एक बहुत ही मेरा अच्छा गान भजन है कि ओ कान्हा।
तोरी बांसुरी नींद चुराए, ओ कान्हा तोरी बांसुरी नींद चुराए, नींद चुरा के मुझे अपना बनाए, नींद चुरा के मुझे अपना बनाए। चुप चुप रो कान्हा दुनिया से चोरी रे, टूट न जाए मेरी प्रीत की डोरी रे। चुप चुप रो कान्हा दुनिया से चोरी रे, टूट न जाए मेरी प्रीत की डोरी रे। नैना भर भर आए रे, जिया मोरा घबराए रे। नैना भर भर आए रे, जिया मोरा घबराए रे। कान्हा तोरी बांसुरी नींद चुराए, नींद चुरा के मुझे अपना बनाए, नींद चुरा के मुझे अपना बनाए।
जैसा कि आप सुन रहे थे, भोजपुरी गायक आनंद मोहन मिश्रा जी से गाना। नए कलाकार हैं, भोजपुरी के प्लेटफॉर्म पे आए हैं। आप लोग का सहयोग इनको चाहिए। मंच कार्यक्रम भी आप लोग आप करते हैं।
जी, मंच भी करते हैं। कुछ दिन पहले भी किए थे, अभी हाल फ़िलहाल में भी करने वाले हैं। तो अभी तो उतना नहीं मिल रहा, लेकिन धीरे धीरे काम मिल रहा है। तो हम तो चाहते हैं कि आपके माध्यम से अगर लोग कुछ जाने हमें। <clears throat> पहली बात हमें कुछ अ, मतलब लोग तक पहुँचने में मुश्किल हो रही है, दिक्कतें हो रही है, क्योंकि मेरा कोई कोई गाने उतने हिट नहीं हो पा रहे हैं। तो हम तो चाहते हैं कि आपके माध्यम से अगर लोग तक पहुँचे तो हम <clears throat> प्रोग्राम सारा चीज़ करते हैं। भजन जहाँ बाला भजन प्रोग्राम भी करते हैं, स्टेज प्रोग्राम भी करते हैं, सब मेरा अपना है।
जैसा कि आप सुने कि जो हैं ये स्टेज प्रोग्राम भी करते हैं, भजन संध्या भी करते हैं, मैथिली प्रोग्राम भी करते हैं। आप बंधु जो हैं कृपया इनको सहयोग दें। हर एक नए को एक मंच की आवश्यकता होती है। जनता का साथ चाहिए होता है। और असला, अश्लीलता हम आप सुन रहे हैं, इसलिए अश्लील कोई गा रहा है। जब खरीद, खरीदार है उसका, तभी मान लीजिए कि मार्केट में वो सामान उपलब्ध है। अश्लीलता पे आप सुनना, अश्लीलता को बंद कीजिएगा तो स्वतः अश्लीलता समाप्त हो जाए, जाएगी। एक विनम्र अपील है कि जो आनंद मिश्रा प्रास जो हैं, आनंद मोहन मिश्रा जी हैं।